सुना अपने कितना क्रिस्पी है यह नए तरीके से लच्छा पराथा भेड सारे फटा फट बना पाओगे और वो एक एक लोई को घी लपेटने वाला काम नहीं करना पड़ेगा तो और मेरे चटरो कैसे हुआ आप चलो बनाते हैं मसाला आलू वाला लच्छा पराथा डो बनाने के लिए सेम कॉंटिटी यूज करें दोस्तों मैंने ये एक कप गेहूं का आटा लिया है और एक कपी मैदा मैदा से कहा है लच्छा काएगी और अपने जो लच्छे होते ना पराथे में वो तूटेंगे नहीं तो डो में मैंने ये नमक भी डाल दिया एक चमच औ अपस में चिपक जाएंगे और अगर हाड रहेगी तो प्रॉब्लम ऐसे ही रहेगी तो मैंने ये नॉर्मल आटा लगा लिया है पूरा इसमें अब हम लोग एक चमच घी डाल देंगे और घी की अच्छी तरह मसाज करनी आटे में चाहता नहीं एक डेड़ मिनट काफी रह या पैन में तीन चमच हम लोग को धन्या के सीड्स लेने है मतलब साबूत धन्या एक चमच जीरा आदा चमच काली मिर्च और यह मैंने पाव चमच या क्वाटर चमच अजवाइन लिया है इन सब को दो मिनट तक भूनना है मीडियम फ्लेम पर यह जो मसाला हम लोग बना यह हम लोग को दो काम आएगा और इसी से वह धाबा वाला टेस्ट आता है तो एकदम लाइट रोस्टिंग करनी है कुछ जादा नहीं भूनना इसको अब यह एकदम पर्फेक्ट दिख रहा है तो मैं गैस को बंद कर रहा हूं और यह मसालों को कम से कम पांच मिनिट ठंड करिएगा और फिर इसको दर-दरा कूटना है तो बेलन से भी बेल सकते है या फिर ऐसे आप मौटर एंड पैसल में भी कर सकते हो पावडर नहीं बनाना एकदम दर-दरा चाहिए आप देख सकते हो पर्फेक्ट लग रहा है तो अब आलू की फिलिंग बनाते है उसके लिए बोल में ये मैंने उबलेवे आलू लिये है च्छै पीस मीडियम साइस के उबालकर छील कर ले लिया हूँ अब बस हम लोग जो मसाला बनाये थे न वो आदा ही इसमें डाल देंगे बाकी का आदा अपना भुना मसाला आगे काम आएगा तो ये मसाला डालने के बाद मैं इसमें आदा प्याज डाल रहा हूँ बारिक काटा हुआ दो हरी मिर्च, एक इंच अद्रक और ये दो बड़े चम्मच जितना हरा धनिया है इसमें मैं दो सी तीन पालक के पते भी काट कर डाला हूँ ये आप डालेंगे तो और मज़ा आएगा इसमें फ्लेवर डालने के लिए खटापन के लिए मैंने 1.5 चम्मच अमचूर लिया है 1.5 टीस्पून, एक चम्मच नमक और एक चम्मची अनार दाना बस इतना ही है अब इन सबी को अच्छे तरह मिलाना है और आलू को भी पूरा क्रश कर लेंगे तो आलू और मसाला को मैंने अच्छे तरह मैश कर लिया है और अभी आप दिख सकते हूँ यह अपने आप से ही अपने आप रह रह रहा है मतलब इसका डो जैसा बन चुका है अगर इसमें बाइंडिंग कम है तो एक चम्मच इसमें गिहूं का आटा भी मिला सकते है मेरे ले तो भाई फिलिंग रेडी है अब लच्छा कर लेते हैं डो के मतलब जो 20 मिनिट हो गई है ना तो दो के लोई बना लेंगे पहले तो अभी यह डो के मैं दो हिस्से कर रहा हूँ मतलब दो बड़ी बड़ी लोई बनाएंगे इसकी ताकि हम लोग इसमें काम कर जादा भी नहीं जादा मोटा भी नहीं और क्योंकि आठा काफी सारा है तो यह बहुत बड़ा सारा बिलेगा और इसको गोल नहीं बेलना दोस्तों मैं बोलना भूल गया थोरा रेक्टैंगल शेप में बनाएंगे वरना इसमें वेस्टेज काफी जादा हो जाएगी तो ऐसे रेक्टैंगल शेप में मैंने बना लिया और यह साइज एकदम सही है अब इसमें घी लगाना है दोस्तों पराथा की लेयर को खोलने के लिए saturated fat या जो जमने वाला fat होता है वो best रहता है तो यहां पर मैंने घी इस्तमाल किया एक चमच सिर्फ एक चमच घी लगेगा इसको अच्छे तरह पराथे में फिला देंगे मतलब यह आटे में तो मैं brush से इसको spread कर रहा हूं एक even layer चाहिए मतलब roll करना start करेंगे बिल्कुल ऐसे जैसे हम लोग बाखरवाड़ी के लिए या खाइंड भी के लिए roll करते ना वैसे ही मैंने इसको पूरा roll कर लिया और अभी आप देख सकते हो इसमें layers मस लग रहे है ना इसको थोड़ा tight करना है तो मैं ऐसे और इसको घुमा लेता हू और जो sides है उसको थोड़ा अंदर send करेंगे कोने से ऐसे प्रेस कर करके ताकि इसमें wastage ना हो बस ऐसे ही मैंने दुसरी वाली भी ready कर लिए आप देख सकते हो अभी ये दोनों हम लोग की लच्छा roll है लोई बनानी है हम लोग को तो लोई वैसे ये जो recipe है ना इससे 8 medium size के प कर रहा हूँ एक पराठा के लिए हम लोग को दो लोई लगेगी ऐसी तब ही तो double layers बनेंगे double लच्छा पराठा बनेगा सारी solar की solar piece मैंने cutting कर ली अब हम लोग को इसको लोई में तबदील करना है तो बस ऐसे हाथ से अरा हम से इसको प्रेस करेंगे easy है platform में रखके इसको प्रेस करिएगा अगर आप एकदम ध्यान से देखो तो मैं layers को थोड़ा spread भी कर रहा हूँ ताकि पूरे पराठे में लच्छा वाले layers मिले बस बिल्कुल ऐसे ही सबको हम लोग प्रेस कर लेंगे और फिर जैसे मैंने पताया था ना एक पराठे में दो लोई लगेगी तो इनके जोड़ी find करनी है same size की दो पीस लोई को ऐसे आप रख लीजेगा और अभी इन में tension बहुत जादा है यार तो इनको कम से कम 5 मिनट तक धखकर stress free होने देना है तो धखकर अराम करने दीजे 5 मिनट फिर आप कभी भी इसके पराठे बना सकते हो पराठा बनाने के लिए एक लोई को अब हम लोग बेलना स्टार्ट करते हैं बस एक पीस लियाओं दोस्तों और इसको पूरी की size का बेलना है अगर यह जादा चिपक रहा है तो इसमें सूखा आठा भी यूज कर सकते हैं बस बिल्कुल ऐसे ही इसकी जो जोड़ी थी ना मतलब एक और जो लोई थी उसको भी सेम पूरी की size का बेलना है दोनों रेडी करके एक जो पूरी है उसके ओपर मसाला रखेंगे तो अपना जो आलू मसाला था उसकी बड़ी सारी चमच इसमें रखके फैलाना है मतलब अच्छी तरह spread करना है कोने में थोरा सा gap रखेंगा वरना ceiling में problem आएगी और फिर यह जो मसाला है इसके ओपर थोरा सा सूखा आटा छिड़केंगे जादा नहीं थोरा सा ही छिड़कना है और फिर दूसरी जो पूरी थी ना उससे इसको ढखके अच्छी तरह seal करना ह तो बिल्कुल बढ़िया से इसे पिंच करिएगा दोस्तों वरना बहुत problem आएगी और ऐसे seal करने के बाद अब यह अपना पराठा बनने के लिए ready है मसाला को side में रखते है और इसमें थोरा सा सूखा आटा छिड़के हलके हाथों से इसको बेलना स्टार्ट करना है वैसे इसमें लच्छा भी था आलू भी था बस पराठा की शेप में बेलना वाकी था अभी आपको दिखरी है ना layers है ना तो पराठा ऐसे normal size में बेल के उपर हम लोग इसमें हरा धन्या छिड़केंगे और वो जो भूना मसाला था ना कुटा हुआ वो भी थोरा सा डालना ह एक बार इसमें बेलन चला देंगे और यह अपना पराठा अब सिखने के लिए रेडी है तो गर्मा गरम तवे पर यह जाएगा और शुरू में आज को थोरा तेज रखना है दिखरी है ना layers नीचे से जब यह सिख जाता है ना तब इसको पलट के घी लगाना स्टार्ट कर तो यह पूरा जो puff होता है ना वैसे इसकी layers खिल जाती है आज हम लोग की तेज है तो इसमें color बहुत जल्दी आता है अब दिख सकते हो golden color ना नहीं लग चुका है लेकिन अभी यह अंदर से कच्चा है तो यह stage में आपको flame को low कर देना है और एक minute तक दोनों तरफ सेखना ह पलट पलट के ऐसे कड़ने से यह अंदर तक भी पूरा पक जाएगा और बाहर की layer भी पूरी करारी हो जाती है मस क्रिस्पी लगती है सिकाई भी अगर आप देखो तो एकदम गोल गोल हुई है ना चलो अपना यह लच्छा आलू पराठा रेडी है इसको ऐसे ही मत खाईएगा पहले निकाल कर इसको थोड़ा एक मिनिट रेस्ट करने देंगे और फिर ऐसे पकड़ के क्रच कर देंगे कैसी लगी आवाज बहार से एक दब मस्त कड़क रहता है अंदर से सॉफ्ट मसालेदार नए तरीके से लच्छा अलू पराठा आप जरूर से बना के देखेगा नॉर्मली हम लोग अगर एक एक लोई पर घी लगाकर उसकी लेयर्स बनाते तो बहुत टाइम लग जाती है यह मेठेट से तो भई नॉर्मल पराठा जितना ही टाइम लगता है यह मेरा दुसरा वाला भी बिल गया अब चलो इसको सेकते हैं मस्ट्राइ रेसिपी है यह आप देख सकते हो कितना बढ़िया तरीके से यह सिख रहा है मेरा यह दूसरा वाला भी रेडी है बहुत टेम्टिंग लग रहा है है ना मैं तो वही खाने जा रहा हूं तो कैसी लगी रेसिपी दोस्ता बढ़िया लगी तो लाइक बटन नहीं लगी तो डिसलाइक बटन लेकिन ट्राइ करना जरूर से बनता है और ट्राइ करकर मुझे भी बताना कैसा लगा वीडियो को नीचे एक सब्सक्राइब बटन या फिर एक फॉलो बटन होगा उसको क क्लिक जरूर से करें उससे आपको आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन मिलेंगे आज के लिए इतना ही बाई बाई